आज की इस वीडियो में बात करेंगे B A B S C B com के जो भी सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जिनको आने वाले दिनों में परीक्षा देना है, ठीक है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आप सभी को हर सेमेस्टर में एक co-curricular सब्जेक्ट की परीक्षा देनी होती है। जैसे कि आपने फर्स्ट सेमेस्टर में फूड न्यूट्रिशन एंड हाइजीन की परीक्षा दी थी जो कि ऑब्जेक्टिव बेस पे हुई थी, यानी कि एक क्वेश्चन था, चार ऑप्शन थे, जो सही उसे टिक करना होता था। सेम उसी तरह आपको B A B S C B com के सेकेंड यानी कि द्वितीय सेमेस्टर में भी अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी होती है, जिसका नाम है first aid and health, ठीक है, जिसका हिंदी मतलब होता है प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, ठीक है। तो ये भी परीक्षा आपको देनी देनी पड़ेगी और इसमें भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आएंगे, तो उसी से संबंधित क्वेश्चन आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जो कि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सारी अपडेट्स और सारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि ग्रास नली, श्वास नली के लिए किस प्रकार होती है। तो ग्रास नली, ठीक है, श्वास नली के लिए पश्च है, सही उत्तर इसका आ नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पेट जो बना होता है वो कितने भागों में बटा होता है या फिर बना होता है। तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, आ, तीन भागों से, ठीक है, पेट तीन भागों से बना होता है। अगला प्रश्न कह रहा है कि बड़ी आंत के पहले भाग को क्या कहा जाता है, यानी कि जो बड़ी आंत होती है पेट में उसके जो पहला भाग होता है उसको किस नाम से जाना जाता है। तो ध्यान रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको जानते हैं हम लोग किस नाम से, बताइए अगर आपको मालूम है तो। बड़ी आंत के पहले भाग को कहा जाता है सीकम, सही जवाब दा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बड़ी आंत के दूसरे भाग कोलन में क्या होता है, ठीक है, बड़ी आंत में एक दूसरा पहला भाग तो सीकप हो गया, दूसरा होता है कोलन। तो दूसरे भाग का जो कोलन होता है उसमें क्या होता है, अवरोही अंग होते हैं या फिर आरोही या फिर अनुप्रस्थ या फिर उपरोक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए अगर आपको मालूम है तो सही जवाब हो जाएगा द नंबर, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी उसमें भाग होते हैं, जैसे कि आरोही अंग भी होता है, ठीक है, और अवरोही, आरोही, अनुप्रस्थ अंग होता है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि ग्रहणी के बाद छोटी आंत के भाग को कहा जाता है। ग्रहणी के बाद जो छोटी आंत होती है, ठीक है, उसके भाग को क्या कहा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सबसे पहले आपको ग्रहणी के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो ग्रहणी जो है ना वो छोटी आंत, ठीक है, छोटी आंत के ऊपर का जो भाग होता है उसको हम ग्रहणी के नाम से जानते हैं, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए, जो छोटी आंत रहती है हमारे शरीर में उसके ऊपर का जो भाग होता है उसको हम ग्रहणी कहते हैं, ठीक है। और ग्रहणी का काम ये होता है कि जो पेट का पचा हुआ भोजन होता है उसका आंशिक रूप में उसमें जाता है, ठीक है, फिर पेट से पचा हुआ भोजन प्राप्त करता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। तो ग्रहणी के बाद छोटी आंत के भाग को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर मध्यांतर, ठीक है।
ठीक है, मध्यांतर, ठीक है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में यकृत कहाँ स्थित होता है? तो यकृत आप सभी जानते हैं, तो मानव शरीर में जो यकृत होता है वो होता है उदर गुहा के पास। कहाँ पर होता है? उदर गुहा के ऊपर होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव यकृत के वजन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो मानव यकृत के वजन जो होता है उसके बारे में कौन सा इसमें सही कितना होता है कुल मिला के आपको बताना। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा 1.44 किलोग्राम से 1.66 किलोग्राम, यानी कि एक दशमलव चालीस किलोग्राम से लेकर एक दशमलव छियासठ किलोग्राम तक मानव यकृत का वजन होता है। बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि आंतरिक अंग में बाहरी ऊतक को ढकने के लिए उत्तरदायी ऊतक को क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखेंगे आंतरिक अंग यानी कि जो आंतरिक अंग होते हैं एवं बाहरी ऊतकों को ठीक है, ढकने के लिए उत्तरदायी ऊतक कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, ध्यान रखेंगे। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा उपकला ऊतक, ठीक है। अगला कि शरीर को गति प्रदान करने वाले ऊतक को क्या कहा जाता है? तो शरीर को गति प्रदान करने वाले ऊतक को ध्यान रखना है, आ, कहा जाता है पेशी ऊतक, ठीक है, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि जो शरीर के अंदर एवं बाहर परिवर्तनों का पता लगाता है, ध्यान सुनेंगे, जो शरीर के अंदर एवं बाहर में जो डिफरेंस होते हैं, परिवर्तन होते हैं, उनका पता लगाता है एवं क्रिया क्षमता द्वारा प्रतिक्रिया करता है, उस ऊतक का क्या नाम है? तो उस ऊतक को हम लोग कहेंगे उपकला ऊतक, ठीक है। एक मिनट, जो शरीर के अंदर एवं बाहर परिवर्तन को प्राप्त पता लगाता है, ठीक है, एवं क्रिया क्षमता द्वारा प्रतिक्रिया करता है, तो उस ऊतक का नाम बताना है, ठीक है। तो उस ऊतक का नाम है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तान, ठीक है, तंत्रिका ऊतक उसको बोलते हैं, ठीक है, तंत्रिका, तंत्रिका ऊतक बोलते हैं। द नंबर सही जवाब होगा, ओके। तो ये बार बार ऊतक शब्द आ रहा बार बार, तो आप लोग सोच रहे हैं कि ये ऊतक क्या है, ठीक है। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, किसी भी जीवधारी, वो चाहे इंसान हो या फिर कोई अन्य प्रजाति का, ठीक है, कोई प्राणी हो, चाहे मनुष्य हो, जिसमें जीव हो, ठीक है, तो प्रत्येक जीवधारी के अंदर जो कोशिकाएं होती हैं शरीर में, उनके समूह को हम ऊतक कहते हैं, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तर उपकला एवं ढकने की श्रेणी से संबंधित है? तो इस प्रश्न का तो सही जवाब हो जाएगा, हालांकि ये इंपॉर्टेंट नहीं, बहुत कम आने के देखने को मिलेगा, तो ग्रंथियों का उपकला, ठीक है, बहुत कम आने की उम्मीद है। अगला प्रश्न है कि जिसमें कोशिकाओं की दो या दो से अधिक परतें होती हैं जो कोर ऊतक की रक्षा करती हैं, उस उपकला का नाम बताना है, ठीक है। ये उपकला है, ठीक है, ये उपकला ऊतक ही है, ठीक है, यहाँ पर ऊतक नहीं लिखा तो आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है, ठीक है, उस उपकला ऊतक का नाम बताना है। तो उस उपकला ऊतक का नाम है अस्त्री, ठीक है, अस्त्रीकृत उपकला, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कोशिकाओं का समूह जो संरचना एवं कार्य में समान होता है, ठीक है, संरचित होता है, वो मतलब कि मांसपेशी में होता है, अस्थि में होता है, ऊतक में होता है या फिर अंग तंत्र में होता है। तो कोशिकाओं का समूह जो संरचना जो होती है, यानी कि स्ट्रक्चर जो किसी चीज़ का बनता है एवं कार्य में समान होता है तो संरचित होती है, ठीक है, संरचित होती है या फिर संरचित होता है, अंग तंत्र में होता है, किसमें होता है आपको बताना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो आपको ध्यान रखना, सही जवाब आपको कमेंट में मालूम है अगर तो बता सकते हैं, ठीक है। सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर द, ठीक है, ऊतक में, ओके। अगला है कि तंत्रिका बहुत सघन संयोजी आवरण से घिरी होती है जिसे कहा जाता है। तो तंत्रिका बहुत सघन संयोजी ठीक है, आवरण से घिरी होती है जिसे कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। उसको कहेंगे हम लोग एपीन्यूरियम, ओके, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा न्यूरॉन्स के कार्य को नियंत्रित करता है? तो जो न्यूरॉन्स के कार्य को नियंत्रित करता है उसका जो नाम है वो है, ठीक है, एस्ट्रोसाइट्स। क्या नाम है? एस्ट्रोसाइट्स। सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? नहीं, तंत्रिक, एक मिनट एक मिनट, ठीक है, नियंत्रित करता है उसको हम एस्ट्रोसाइट्स बोलते हैं, इसका नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग जनकों को नष्ट करता है? तो इन ऑप्शनों में से जो रोग जन रोगों को नष्ट करता है वो कौन सा है? श्वसन की कोशिकाएं हैं, एस्ट्रोसाइट्स है, माइक, ठीक है, माइक्रोग्लिया है, माइक्रोग्लिया कोशिकाएं हैं, फिर रक्त कोशिकाएं हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा, माइक्रोग्लिया कोशिकाएं, बा नंबर सही जवाब। अगला कि अधिकांश रक्तोत्पादक ऊतक में पाए जाते हैं, अस्थि में, रक्त में, मांसपेशी में, फिर उपकला में। तो अधिकांश रक्तोत्पादक ऊतक जो पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं अस्थि में, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का अस्त्रीकृत, ठीक है, सल की उपकला है जिसमें केराटिन की कमी होती है? तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का, मामले कि बहुत कम आता है, इसको आप लोग सही उत्तर जान लीजिए, लेकिन सही उत्तर इसका हो जाएगा केराटिन रहित अस्त्रीकृत सल की उपकला। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिकाएं हैं? बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। मानव शरीर में कौन सी ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, तंत्रिका कोशिकाएं बहुत बड़ी होती हैं मनुष्य के शरीर में, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि न्यूरॉन क्या होता है? तो ध्यान रखेंगे जो न्यूरॉन है वो तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला है, जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो जिसमें नहीं विभाजन होता है उसका नाम है तंत्रिका। अगला है कि मनुष्य में मेरुदंड में कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो मनुष्य में मेरुदंड में जितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है उनकी जो संख्या है वो है इकतीस जोड़ी, ठीक है, इसका नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, मस्तिष्क जिम्मेदार है किस चीज़ के लिए? तो भैया मस्तिष्क यानी दिमाग इंसान का सोचता भी है, हृदय गति नियंत्रित करने के लिए भी है, शरीर के संतुलन के भी लिए, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा द नंबर उपयुक्त में से सभी। ओके, क्योंकि ये सभी के जिम्मेदार है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में डिवाइड होता है? तो ध्यान रखेंगे मनुष्य का जो, ठीक है, मस्तिष्क है वो तीन भागों में डिवाइड होता है, बा नंबर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो जो सेरेब्रम है ये आपको जो संबंधित है, ठीक है, वो संबंधित है मस्तिष्क से, सही जवाब सा हो जाएगा, मस्तिष्क मतलब दिमाग, ठीक है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो मनुष्य के मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा भाग है उसका नाम है, ठीक है, प्रमस्तिष्क, ठीक है, क्या नाम है? प्रमस्तिष्क, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क में वृद्धि का केंद्र है, तो मानव मस्तिष्क में जो वृद्धि का केंद्र है ध्यान रखेंगे वो है प्रमस्तिष्क सेरेब्रम, ठीक है, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो, आ हो जाएगा, मस्तिष्क कोशिकाएँ, ठीक है। मानव शरीर, ठीक है, मानव शरीर की मस्तिष्क कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न कि किसी रोगी की जैविक मृत्यु का अर्थ निम्नलिखित में से किसके, ठीक है, हाँ एक मिनट, किसी रोगी की जैविक मृत्यु का अर्थ निम्नलिखित में से उसके किस अंग के ऊतकों के मर जाने से है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे प्रश्न बहुत ही हाई लेवल का और कॉमन भी आपको जानना भी चाहिए। सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए अगर कमेंट सेक्शन में आप सभी को मालूम है तो सही जवाब हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, यानी कि मस्तिष्क। जब कोई रोगी की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, तो उसके अंग में ऊतक जो है मर जाते हैं मस्तिष्क में, ठीक है। अगला है कि हृदय की धड़कन की गति निम्नलिखित में से किससे बढ़ती है, यानी कि जो आपकी हार्ट की जो, ठीक है, बीट है वो निम्नलिखित में से किस वजह से बढ़ती है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, ठीक है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ठीक है, की वजह से आपकी जो हृदय की गति वो बढ़ती है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र की वजह से, ठीक है। अगला जो प्रश्न है वो है कि बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए कि दांतों को मजबूत बनाने वाला तत्व कौन सा है? तो दांतों को स्ट्रोंग बनाने वाला जो तत्व है वो आप सभी को मालूम है कैल्शियम। कैल्शियम से क्या होता है, ये आपकी हड्डी को स्ट्रोंग करता है, प्लस आपके दांतों को स्ट्रोंग करता है, मजबूत करता है। पाचन तंत्र का अंग नहीं है, तो इनमें से एक है जो पाचन तंत्र का अंग नहीं है, वो बाकी सभी हैं। तो एक पाचन तंत्र का जो अंग नहीं है वो है फेफड़ा, बाकी आहार भी है, अग्नाशय भी छोटी है, सब आपके आहार से पाचन से संबंधित है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के मुंह में लार ग्रंथियाँ होती हैं, तो ध्यान रखेंगे बहुत ही कॉमन और बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। मनुष्य में लार ग्रंथियाँ जो होती हैं उनकी संख्या है छः, अगला है कि लार रस में किण्वन पाया जाता है, रेनिन में, टाइलिन में, ठीक है, पेप्सिन में या फिर स्टार्च में। तो लार रस में किण्वन पाया जाता है आपका, ठीक है, टाइलिन में, ठीक है, टाइलिन में याद रखेंगे, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि टाइलिन नामक एंजाइम किस रस में पाया जाता है? तो टाइलिन नामक जो एंजाइम है ये पाया जाता है आपका लार में, द नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि रेनिन नामक एंजाइम जो आमाशय में बनता है, ठीक है, वो प्रोटीन पर क्रिया करता है, ये फिर केवल दूध की प्रोटीन पर क्रिया करता है, किस पे वो क्रिया करता है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो रेनिन नामक एंजाइम जो है वो आमाशय में, ठीक है, दूध को फाड़कर उसकी प्रोटीन को अलग करता है, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि यकृत अतिरिक्त शर्करा को इस वस्तु में परिवर्तित कर देता है, ग्लूकोजन में, ठीक है, ठीक है, गोलाई, ठीक है, गोलाइकोजन में या फिर सेल्यूलोज में, एंजाइम में, स्टार्च व मंड में, किसमें? तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ग्लाइकोजन में। ये क्या करता है, परिवर्तित, यानी कि एक तरीके से बोल सकते हैं ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है, बदल देता है। अगला है कि हमारे शरीर में मुंह से लेकर मल द्वार तक के मार्ग को क्या कहते हैं, यानी कि मुंह से लेकर मल द्वार जहाँ मतलब कि आपका जो नीचे रास्ता है, ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, बाथरूम का और लेटरिन का, तो उस मार्ग को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो सही जवाब हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर आहार नाल, ठीक है, उसको आहार नाल के नाम से जानते हैं, इसका नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि मनुष्य सॉरी मुख में जिस पोषक तत्व का पाचन प्रारंभ हो जाता है वो क्या है? तो मुख में यानी कि मुंह में जिस पोषक तत्व का पाचन प्रारंभ हो जाता है उसका नाम है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि अमाशय में स्रवित होता है, तो अमाशय में क्या स्रवित होता है? अमाशय में होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सही जवाब सा नंबर। अगला है कि अग्न्यासिक रस में नहीं पाया जाता है, कौन सी चीज़ नहीं पाई जाती है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द टाइलिन नहीं पाया जाता है। अगला है कि ग्रहण किए गए आहार के इस पोषक तत्व का पाचन मुख में प्रारंभ हो जाता है, किस चीज़ का, वसा का, प्रोटीन का या फिर कार्बोहाइड्रेट का? सही जवाब हो जाएगा द नंबर, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट का भी, वसा का भी, प्रोटीन का, इन सभी का जो पाचन है वो प्रारंभ हो जाता है, सही जवाब द हो जाएगा। अगला है कि क्वेश्चन की दांत की मुख्य भाग हैं, तो दांत के मुख्य भाग भैया शिखर भी है, ध्यान रखेंगे क्या है, शिखर भी है, ग्रीवा भी है और मूल भी है, इसलिए सही उत्तर इसका उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। अगला है कि जठर रस निकलता है, जो जठर रस होता है ये कहाँ पर निकलता है, ध्यान रखेंगे ये जो निकलता है ये आपकी आमाशय से निकलता है, सही जवाब सा नंबर होगा। अगला है कि पित्त रस में एंजाइम पाया जाता है कौन सा, तो पित्त रस में एंजाइम जो पाया जाता है वो है उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि इसमें कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता इन ऑप्शनों में से पित्त में, ठीक है, सही जवाब दा हो जाएगा। अगला है कि ग्रसनी के बाद भोजन जाता है कहाँ पर? तो ग्रसनी के बाद भोजन कहाँ पर जाता है ये आपको बताना है। ग्रसनी के मतलब के बाद जो भोजन जाता है वो जाता है आमाशय में, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि शाकाहारी जंतुओं में सेल्यूलोज का पाचन होता है किसके द्वारा? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, सीकम के जीवाणुओं तथा प्रोटोजोआ द्वारा, ठीक है, द नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि वसा का इमल्सीकरण किसके द्वारा होता है? तो वसा का जो इमल्सीकरण है वो होता है टायलिन के द्वारा, सही जवाब इसका द नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आप लोगों के समस्त कि यह पदार्थ बड़ी आंत में अवशोषित होता है, कौन सा पदार्थ है जो इन ऑप्शनों में से जो बड़ी आंत में अवशोषित होता है? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, वो है जल। अगला है कि पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है, तो पचे हुए भोजन का जो अवशोषण होता है वो होता है पहले छोटी आंत में, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि टायलिन नामक एंजाइम पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है? तो टायलिन नामक जो एंजाइम है वो पाया जाता है भैया लार रस में, ठीक है। अगला क्वेश्चन की रुधिर की यानी कि रक्त की शुद्धि शरीर के किस अंग में होती है? तो रुधिर की जो शुद्धि शरीर के जिस अंग में होती है उस अंग का नाम है, ठीक है, फेफड़े में, ठीक है। रुधिर की शुद्धि शरीर के किस अंग में होती है? फेफड़े में होती है। अगला है कि मनुष्य के शरीर में फेफड़ों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य के शरीर में फेफड़ों की जो संख्या होती है वो होती है दो, ध्यान रखेंगे। अगला है कि श्वसन क्रिया का प्रमुख अंग कौन सा है? तो श्वसन क्रिया का जो प्रमुख अंग है वो है फेफड़े, ठीक है, क्योंकि इन्हीं के माध्यम से सब श्वसन के जितने भी कार्य होते हैं किया जाता है, श्वसन प्रक्रिया जो होती है, ठीक है, वो फेफड़े के द्वारा ही होती है। अगला है कि स्वा, ठीक है, श्वासोच्छ्वास प्रक्रिया में सहायक नहीं है कौन सी चीज़? तो जो नहीं है वो है, ठीक है, वक्र, वक्र जो है वो श्वासोच्छ्वास प्रक्रिया में सहायक नहीं है। अगला है कि श्वसन क्रिया का यह अंग श्वसन क्रिया और रक्त शुद्धि दोनों में कार्य करता है, कौन है? आमाशय, हृदय, यकृत या फेफड़े? तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ठीक है सा, फेफड़े। अगला है कि प्राण वायु कहलाती है, यानी कि प्राणवायु, यानी कि जो आप जिससे आपके जीवन चल रहा है, जिससे आप सांस ले पा रहे हैं, जिंदा हैं, ठीक है, तो प्राणवायु का नाम है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन आपका प्राणवायु, अगर ये नहीं है तो आपके प्राण चले जाएंगे। सही जवाब आ नंबर। अगला, फेफड़ों की संरचना होती है किस चीज़ से? तो फेफड़ों की जो संरचना है वो होती है भैया, ठीक है, स्पंजी एवं कोमल। सर नंबर सही जवाब। अगला है कि फेफड़ों में वायु बाहर निकालने की क्रिया को क्या कहते हैं? फेफड़ों से वायु बाहर निकालने की जो प्रक्रिया होती है, ठीक है, या फिर क्रिया होती है, इसको कहा जाता है, ठीक है, निश्वासन। बा नंबर सही जवाब। अगला प्रश्न है कि हीमोग्लोबिन किसमें सहायक होता है? तो ध्यान रखेंगे वो श्वसन में होता है। अगला है कि स्वस्थ यानी कि एक परफेक्ट मनुष्य एक मिनट में उसका सांस कित मतलब कितनी बार लेता है, या फिर श्वास लेता है कितनी बार, ठीक है, और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, एक स्वस्थ मनुष्य एक मिनट में जो सांस लेता है वो पंद्रह से अट्ठारह बार, ठीक है। हालांकि कई लोग तो अनियमित भी लेते हैं, ठीक है, लेकिन एक परफेक्ट आदमी पंद्रह से अट्ठारह बार। अगला है कि मनुष्य की श्वास नलिका का निर्माण होता है, तो मनुष्य की श्वास नलिका का निर्माण जो होता है वो होता है, ए, सी के आकार का, ठीक है, उपस्थित से, सी के आकार का उपस्थित से, ए, श्वसन जो आपकी श्वास नली है, नलिका है, इसका निर्माण होता है। सही जवाब बा हो जाएगा। हृदय जो होता है आपका, जो हार्ट बना होता है किस चीज़ का, तो ध्यान रखेंगे अनैच्छिक पेशियों द्वारा यह बना होता है या फिर बना है। अगला है कि रक्त यानी कि जो ब्लड है, ब्लड के कार्य क्या हैं, ठीक है, रक्त के, तो रोगों से सुरक्षा करना, ठीक है, जो आपको बहुत प्रकार की बीमारी हो जाती है, रोग हो जाती है, उनसे रक्षा करना। अगला है कि मनुष्य में सामान्यतः हृदय धड़कता है प्रति मिनट। एक सामान्य मनुष्य में जो उसका हृदय धड़कता है, ठीक है, वो कितनी बार धड़कता है, तो ध्यान रखेंगे बहत्तर से पचहत्तर बार धड़कता है, ध्यान रखेंगे। आ नंबर सही जवाब। रक्त यानी ब्लड को हृदय से विभिन्न अंगों की ओर ले जाने वाली ए, कौन सी ए, मतलब कि वो कौन सी ए, हमारे शरीर की पार्ट हैं, फिर कौन से अंग हैं, या फिर हमारे शरीर का कौन सा ऐसा एलिमेंट्स हैं जो अंगों की ओर ले जाती हैं। तो रक्त को हृदय के या फिर हृदय से, रक्त को हृदय से यानी कि जो हृदय होता है इससे विभिन्न अंगों की ओर जो ले जाती हैं उनका जो नाम है ध्यान रखेंगे, ठीक है, धमनियाँ हैं, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि परिसंचरण संस्थान का अंग नहीं है, तो परिसंचरण संस्थान का जो अंग नहीं है वो है गुर्दे, द नंबर सही जवाब। अगला है कि परिसंचरण तंत्र का प्रमुख अंग है, तो परिसंचरण तंत्र का जो प्रमुख अंग है वो है फेफड़े, आ नंबर सही जवाब। अगला कि ऑक्सीजन युक्त रक्त प्रभावित होता है, मतलब कि जो ऑक्सीजन युक्त, ठीक है, रक्त होता है वो प्रवाहित होता है कहाँ पर, ठीक है, प्रवाहित मतलब बहता है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा धमनियों में। ओके, प्रश्न है कि किसमें कपाट होता है, तो जो कपाट होता है वो होता है आपका शिराओं में, ठीक है। अगला है कि हृदय द्वारा महत्वपूर्ण कार्य किया जा किया जाता है, तो हृदय द्वारा महत्वपूर्ण जो कार्य किया जाता है वो है नियमित रूप से धड़कना।
अगला है कि ग्राफ नली को और भी कौन से नाम पे जाना जाता है, फिर कहा जाता है? तो ग्रास नली को आहार नाल भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। ग्रास नली जो होती है वो श्वसन नली किस चीज़ के लिए होती है? तो ध्यान रखेंगे जो ग्रास नली है वो पाश्च श्वास नली के लिए है, सही जवाब आ नंबर। अगला है कि पेट कितने भागों में डिवाइड है या फिर पेट कितने भागों से बना होता है? तो ये भी मैंने बताया भी था, सही जवाब इसका हो जाएगा तीन भागों से बना होता है, ठीक है। अगला है कि बड़ी आंत के पहले भाग को क्या कहा जाता है? आप सभी अच्छे जानते हैं, डॉट डॉट करके यहाँ पर दिया गया कि यहाँ पर क्या भरा जाएगा। तो बड़ी आंत के पहले भाग को कहा जाता है, ठीक है, सिकम। अगला है कि बड़ी आंत के दूसरे भाग कोलन में क्या होता है, ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, क्योंकि आरोही भी होता है और, और अवरोही भी होता है, अनुप्रस्थ भी होते हैं। अगला प्रश्न है कि ग्रहणी के बाद छोटी आंत के भाग को क्या कहा जाता है? तो आपको मैंने बताया था मध्यान्ह, ठीक है, मध्यांतर कहा जाता है। अगला है कि जो आपका हैजा रोग फैलता है किस वजह से फैलता है? तो ध्यान रखेंगे जो हैजा रोग है वो आपका जल से फैलता है, बहुत ही बड़ी बीमारी है। अगला कि टाइफाइड होता है, जो टाइफाइड बहुत लोगों को हो जाता है, जो बुखार, ठीक है, तो वो जो होता है वो आ, साल्मोनेला, ठीक है, साल्मोनेला टाइफी से होता है, ध्यान रखेंगे, साल्मोनेला टाइफी से होता है। वन नंबर सही जवाब होगा आ नंबर, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, बाकी अन्य आने वाले दिनों में हम और भी क्वेश्चन आपको बताएंगे, आंसर बताएंगे। जब तक के लिए तैयार करते रहिए, बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।